राधे राधे, जय माता की भक्तों, आप सभी का स्वागत करती हूँ Spiritual gyan sadhana में और आप सभी से अनुरोध करती हूँ कि Spiritual gyan sadhana को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि
श्रद्धा बानल लभते ज्ञानम तत्परा संयतेन्द्रिया ज्ञानम लब्ध्वा पराम शांतिमचिरेणाधिगच्छति। अर्थात श्रद्धा रखने वाले लोग, अपनी इंद्रियों पर संयम रखने वाले लोग साधन परायण हो और अपनी तत्परता से ज्ञान लेते हैं, फिर ज्ञान मिल जाने पर जल्द ही भगवत प्राप्ति रूप परम शांति को प्राप्त करते हैं। जय माता की, राधे राधे। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करते हैं सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। कमेंट में जय माता की, राधे राधे, हर हर महादेव कुछ भी लिख सकते हैं और अवश्य ही लिखिएगा। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Spiritual gyan sadhana में। आज की वीडियो में हम बात करेंगे mokshada ekadashi के विषय में, जो कि मार्गशीर्ष माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी को मनाई जाती है। ekadashi vrat से संबंधित आज की वीडियो में हम सभी बातें करेंगे। आप सभी से अनुरोध करते हैं, यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको इम्पोर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। हिंदू धर्म में एकादशी तिथि का विशेष महत्व होता है। mokshada ekadashi के दिन भगवान विष्णु की पूजा आराधना की जाती है। पंचांग के अनुसार मार्गशीर्ष मास में शुक्ल पक्ष के दौरान mokshada ekadashi की डेट क्या है, mokshada ekadashi किस दिन मनाई जाएगी, इसका व्रत किस दिन रखा जाएगा, आज हम इस प्रकार की सभी बातें करने वाले हैं। तो चलिए प्रारंभ करते हैं आज की वीडियो। mokshada ekadashi का व्रत गृहस्थ जीवन वालों के लिए 22 दिसंबर को रखना शुभ रहेगा और वहीं वैष्णव संप्रदाय के लोग 23 दिसंबर को mokshada ekadashi का व्रत रखेंगे। mokshada ekadashi का व्रत वैष्णवों, भगवान विष्णु के उपासकों के लिए बहुत अधिक शुभ माना जाता है। इस दिन भगवान विष्णु के अवतार भगवान श्री कृष्ण ने पवित्र भगवत गीता सुनाई थी। भगवत गीता का विशेष महत्व है, हम सभी जानते हैं इस विषय में। mokshada ekadashi तिथि दो दिन पड़ रही है। साल 2023 की अंतिम एकादशी 22 और 23 दिसंबर दो दिन मनाई जाएगी। पंचांग के अनुसार मार्गशीर्ष मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि 22 दिसंबर 2023 को सुबह आठ बजकर सोलह मिनट पर प्रारंभ हो जाएगी और एकादशी तिथि का समापन 23 दिसंबर 2023 को सुबह सात बजकर ग्यारह मिनट पर होगा। 22 दिसंबर 2023 को मोक्षदा एकादशी का व्रत करने वाले लोग 23 दिसंबर 2023 को दोपहर एक बजकर बाईस मिनट से दोपहर तीन बजकर पच्चीस मिनट के बीच व्रत का पारण कर सकते हैं। ये बहुत अधिक शुभ समय रहेगा। वैष्णव संप्रदाय के लोग 24 दिसंबर 2023 को सुबह सात बजकर दस मिनट से सुबह नौ बजकर चौदह मिनट के बीच mokshada ekadashi vrat का पारण कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि mokshada ekadashi vrat करने से क्या लाभ मिलता है। mokshada ekadashi vrat का पालन करने से मृत्यु के चक्र से मुक्ति प्राप्त होती है। पापों को दूर करने के लिए, शरीर और मन तथा आत्मा को शुद्ध करने के लिए इस व्रत को और पूजा को करना चाहिए। स्वयं और अपने पूर्वजों के लिए जन्म और मृत्यु के चक्र से मुक्ति प्राप्त कर सकते हैं इस व्रत को रखकर। अश्वमेध यज्ञ करने के बराबर लाभ प्राप्त होता है। मोक्षदा एकादशी का व्रत वर्ष की अन्य तेईस एकादशियों के व्रत करने के लाभ के बराबर ही होता है। इस प्रकार से आपने जाना कि mokshada ekadashi का व्रत करने से क्या लाभ मिलता है। व्रत की विधि क्या रहेगी, अब हम इस विषय में बात करते हैं। व्रती को ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान आदि करके स्वच्छ वस्त्र धारण करने होते हैं। यदि आप कर सके तो पीले वस्त्रों का चुनाव करें। पीले वस्त्र धारण करने के बाद भगवान, यदि आपके घर में लड्डू गोपाल हैं तो आप उनको स्नान करवाएं, उनको श्रृंगार आदि करके पीला चंदन, हल्दी से तिलक करें और भोग अर्पण करें। भोग में तुलसी दल अवश्य ही रखें और एकादशी के दिन तुलसी को स्पर्श नहीं किया जाता है, ना ही तुलसी माता को जल चढ़ाया जाता है। दूर से ही तुलसी माता के मंत्रों का उच्चारण करके धूप दीप आदि दिखाई जाती है और आशीर्वाद प्राप्त किया जाता है, किंतु तुलसी को स्पर्श नहीं करना चाहिए। इसके बाद आपको व्रत का संकल्प लेना है, भगवान को भोग लगाना है, पंचोपचार विधि से पूजन करना है। निराहार व्रत रखा जाता है। इस व्रत में अन्न का प्रयोग नहीं किया जाता है। यदि आपका सामर्थ्य नहीं है बिना कुछ खाए व्रत रखने का, तो आप फलाहार आदि ले सकते हैं, क्योंकि भगवान तो वैसे भी सदैव ही भाव के भूखे होते हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है कि आप अपने शरीर को इतना कष्ट दीजिए कि आप झेल ना पाएँ। यदि आपकी किसी भी तरह की कोई मेडिसिन चलती है, कोई तकलीफ़ है आपकी बॉडी में, कोई परेशानी है, तो आप समय पर अपनी दवाइयों का ध्यान रखें और लें।
आप चाहें तो घर में चौकी लगा सकते हैं। चौकी लगाने के लिए आपको पीला कपड़ा बिछाना है। पीला नहीं है तो लाल कपड़े का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। यदि आपके पास भगवत गीता है तो उनका पूजन अवश्य ही करें। भगवान को फल, मिष्ठान, पंचामृत अर्पित करें, पुष्प चढ़ाएं और भगवान के मंत्रों का जाप करें। गीता का संपूर्ण पाठ या फिर ग्यारहवें अध्याय का पाठ करना अत्यंत शुभ माना जाता है। ऐसा करने से कहा जाता है मनोकामना पूर्ण होती है। इस दिन दान का फल अनंत गुना मात्रा में प्राप्त होता है। आप फल, मीठा, अनाज कुछ भी दान कर सकते हैं। इस प्रकार से आपने जाना कि पूजा की विधि क्या है और इस दिन हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। देखिए, एकादशी के व्रत के जो नियम होते हैं उसके विषय में हम कई बार बात कर चुके हैं। दसवीं तिथि से ही हमें एकादशी व्रत के नियम का पालन करना चाहिए। जैसे आपको ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए, ज़मीन पर शयन करना चाहिए, भगवान के नाम का जाप करना चाहिए और रात को दांतों को साफ करके सोना चाहिए, ब्रश आदि करके, क्योंकि एकादशी का व्रत हो या फिर कोई भी व्रत हो, व्रत की महत्वता बहुत अधिक होती है। तो हमें किसी भी व्रत पूजा पाठ में स्वच्छता का ध्यान बहुत अधिक रखना होता है। इस बात का विशेष ध्यान रखिए। और उसके बाद आपको फल आदि लेने होते हैं। यदि आप फल खाकर व्रत नहीं, यदि आप व्रत नहीं रख सकते हैं तो आप पूजन आदि करके भगवान के नाम का जाप कर सकते हैं, विष्णु सहस्त्र नाम का जाप कर सकते हैं और गजेंद्र मोक्ष का जाप कर सकते हैं, ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप कर सकते हैं, ओम क्लीम कृष्णाय नमः मंत्र का जाप कर सकते हैं, श्री कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणत क्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। ये बहुत ही सुंदर और सिद्ध मंत्र है। इस मंत्र को आप तुलसी की माला पर जाप कर सकते हैं। घर का कलह आदि दूर होता है और लक्ष्मी नारायण भगवान की कृपा प्राप्त होती है। इस प्रकार से आप भगवान की पूजा अर्चना करके पूरे दिन व्रत रखिए। पारण का समय क्या होगा हम आपको बता चुके हैं कि जो लोग बाईस तारीख को व्रत रखेंगे वो किस कब पारण करेंगे और जो लोग तेईस को व्रत रखेंगे वो कब पारण करेंगे। तो आज की जानकारी यदि आपको थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक अवश्य ही कीजिएगा। पारण में आपको भगवान का भोग लगाकर जो थाली होती है वो या तो आप मंदिर में पहुंचा दीजिए या किसी कन्या या फिर ब्राह्मण को अपने घर में बुलाकर भोजन करवा दीजिए। उसके बाद ही आप अन्न ग्रहण कीजिए, अनंत फल की प्राप्ति होती है। वीडियो पसंद आए लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते हैं आपसे ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी के साथ एक नई वीडियो में। जय माता की, राधे राधे।